तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 5th Semester के सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के मोस्ट इम्पॉर्टेंट Question Answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आने वाले दिनों में सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र की परीक्षा लगी, लगी है और वो B.A 5th Semester के हैं और उनका पेपर जो फर्स्ट पेपर है, ठीक है, क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि फिफ्थ सेमेस्टर में हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे, ठीक है, वो भी अलग-अलग दिनों में। तो ये सोशियोलॉजी के फर्स्ट पेपर से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट Question Answer हम आपको बताने वाले हैं। खास बात यही है कि क्वेश्चन भी है, उसका आंसर भी है, और ये जो क्वेश्चन है वो पिछले बार जो रिपीट हुए हैं, बार-बार पूछे जा रहे हैं, वही मैंने आप लोगों के लिए तैयार किया और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही, इस बार के लिए बहुत ही खास क्वेश्चन है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो को जो सबसे पहला प्रश्न है कि समाजशास्त्र का उद्भव और विकास, ठीक है, समाजशास्त्र का उद्भव कब हुआ यानी कि इसका जन्म कैसे हुआ और इसका दिन प्रतिदिन विकास कैसे हुआ, ताकि आज हम लोग समाजशास्त्र को एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ते हैं और समाजशास्त्र से संबंधित बहुत सारे विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है। तो इसकी शुरुआत कैसे हुई, जैसे इसका विकास कैसे हुआ, ठीक है, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, ठीक है। चलिए मतलब कि आंसर की ओर आते हैं। तो आंसर लिखेंगे इस प्रश्न का। ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा कि विकास और इसका उद्भव कैसे हुआ समाजशास्त्र का या फिर समाज का, दोनों क्वेश्चन आ सकते हैं। तो लिखेंगे समाजशास्त्र का तीव्र गति से विकास अमेरिका में हुआ, यानी कि सबसे ज़्यादा जो विकास है, ठीक है, ये विख्यात जो है समाजशास्त्र वो अमेरिका में हुआ, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अमेरिका का समाजशास्त्र, अमेरिका का समाजशास्त्र आरंभ से ही अत्यंत समृद्ध रहा, मतलब कि एक परफेक्ट रहा है, एकदम सही रहा है विकास के मामले में, ठीक है। क्रांतिकारी समाजशास्त्र तथा नए समाजशास्त्र की उद्भव भी अमेरिका में ही हुआ है, मतलब कि समाजशास्त्र की उद्भव जो है वो माना जाता है कि अमेरिका में ही हुआ है। सर्वप्रथम एक विषय के रूप में समाजशास्त्र का अध्ययन येल विश्वविद्यालय अमेरिका में 1876 में हुआ है, ठीक है। तो सिंपल साहब ये सही लिखेंगे कि सबसे पहले एक विषय के रूप में समाजशास्त्र के जो अध्ययन है, मतलब कि इसके बारे में अध्ययन किया जाए, जाना जाए, सीखा जाए कि है क्या, ठीक है। तो इसकी जो शुरुआत है एक प्रमुख यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है येल यूनिवर्सिटी, जो कि अमेरिका में है, ठीक है। और इसका अध्ययन जो शुरुआत हुआ था वो 1876 में प्रारंभ हुआ था। तो बिल्कुल सिंपल परिभाषा, एकदम आसान परिभाषा मैंने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत की। ये परिभाषा तो आपको सिंपल से याद हो जाएगी। सिंपल से लिखेंगे एक समाजशास्त्र का तेजी से जो विकास है वो अमेरिका में हुआ, ठीक है। और अमेरिका से ही समाजशास्त्र का आरंभ अत्यंत, अ, समृद्ध रहा और वहीं से इसकी शुरुआत मानी जाती है, ठीक है। और फिर उसके बाद लिखना है कि समाजशास्त्र तथा नए समाजशास्त्र की जो शुरुआत है वो अमेरिका में ही हुई है। और समाजशास्त्र एक विषय के रूप में, सब्जेक्ट के रूप में, जैसे आप एक सब्जेक्ट है ना आपका, तो उसके रूप में पढ़ रहे हैं ना, तो इसकी शुरुआत सबसे पहले अमेरिका में हुई थी, वो भी येल यूनिवर्सिटी से। जैसे कि आप किसी न किसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट होंगे, होंगे ना, होंगे तो वही। उसके बाद 1876 लिखेंगे, इसमें आरंभ हुआ। बहुत ही सिंपल परिभाषा और गारंटी है उद्भव और विकास प्रश्न आएगा भी। आपके कुल मिला के 5 से 6 नंबर पक्के हो गए।
ठीक है, तो अभी समाजशास्त्र के बारे में उद्भव और विकास जाना। अब क्वेश्चन है समाजशास्त्र के विकास के बारे में, ठीक है। हालांकि क्वेश्चन वही है लेकिन वहाँ पर उद्भव और विकास था, ठीक है, दोनों क्वेश्चन एक ही में थे, ठीक है। उद्भव भी लिखना था, विकास लिखना था। और जैसे ऐसे क्वेश्चन आ जाए, उद्भव ना आए विकास ही आ जाए कि समाजशास्त्र में विकास क्या है, समाजशास्त्र में विकास क्या है, तो ऐसे लिखेंगे। विकास का समाजशास्त्र का एक ऐसा अध्ययन विषय है, मतलब कि ध्यान से सुनेंगे, विकास का समाजशास्त्र एक ऐसा अध्ययन विषय है, समाजशास्त्र एक ऐसा अध्ययन विषय है जिसके बारे में जाना जाता है जो समाज और अर्थव्यवस्था के पारस्परिक संबंधों के अवबोध का प्रयास करता है। तो जो समाज और अर्थव्यवस्था के जो संबंध हैं पारस्परिक, उन चीज़ों को वो अवबोध करने का प्रयास करता है ताकि जान सके कि समाज में जो लोग रह रहे हैं और समाज में रहने वाले जो लोग हैं उनकी जो ज़रूरतें हैं, इकोनॉमिक्स यानी कि रुपये पैसे में उनकी ज़रूरत होती है, ठीक है, उसी से हर चीज़ खरीदा जा सकता है। तो उन दोनों के बीच में उन्होंने एक अवबोध करने का प्रयास किया है और इसमें यह खोजने का प्रयास किया जाता है कि किस प्रकार सांस्कृतिक संरचनात्मक विकास एवं आर्थिक विकास एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, ठीक है, कि एक दूसरे पर कैसे इम्पैक्ट डालते हैं, किस प्रकार से जो हमारा कल्चर है, ठीक है, एवं हमारी जो आर्थिक चीज़ें हैं, जो हमारी रीति रिवाज हैं, जो रुपया पैसा है, वो एक दूसरे को किस प्रकार इम्पैक्ट डालते हैं, किस प्रकार प्रभावित करती है, ये सब चीज़ जाना जाता है समाजशास्त्र के अध्ययन में, ठीक है, अध्ययन विषय में। तो इस प्रकार लिखेंगे समाज में विकास क्या है उसके बारे में। अब क्वेश्चन है कि भारत में समाजशास्त्र का उद्भव कैसे हुआ। अभी तक तो आपने सिंपल सा क्वेश्चन जाना कि समाजशास्त्र का उद्भव विकास कहाँ हुआ, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप लिखेंगे जिस देश से हुआ, अमेरिका से हुआ। लेकिन अगर क्वेश्चन आए कि भारत से, देखिए यहाँ पर लिखा होगा कि भारत से, या फिर सिंपल सा लिखा होगा ऐसे कि समाजशास्त्र का उद्भव और विकास बताइए, तो आप लोग जिस देश से इसकी शुरुआत हुई वहाँ पर लिखेंगे। अगर क्वेश्चन आ जाए कि भारत में, तो आप भारत में लिखेंगे कि भारत में कहाँ से हुई। इस बात को ज़रूर ध्यान रखेंगे, कन्फ्यूजन करने वाले क्वेश्चन, लेकिन आपको ध्यान रखना है, ठीक है। भारत में पूछ रहा, देश में अपने, तो लिखेंगे इसका उद्भव जो है, शुरुआत जो है वो 1917 में कलकत्ता विश्वविद्यालय में प्रोफेसर ब्रजेंद्र नाथ शील के प्रयत्नों में अर्थशास्त्र विषय के साथ समाजशास्त्र का अध्ययन कार्य चालू किया गया। मतलब कि समाजशास्त्र एक सब्जेक्ट के रूप में इसकी जो शुरुआत है वो कलकत्ता जो यूनिवर्सिटी है उसमें सन 1917 से अर्थशास्त्र विषय के साथ समाजशास्त्र का अध्ययन, मतलब कि लोगों को बताना, लोगों को सिखाना, ठीक है, समाजशास्त्र को पढ़ाना, इसकी शुरुआत की गई इस सब्जेक्ट की, ठीक है। सन 1921 में लखनऊ विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र विभाग के अंतर्गत समाजशास्त्र को मान्यता दी गई। मतलब कि लखनऊ विश्वविद्यालय में सन 1921 में अर्थशास्त्र विभाग में जो अर्थशास्त्र सब्जेक्ट था, ये पहले से लोगों को इसके बारे में पढ़ाया जाता था, सब्जेक्ट के बारे में अध्ययन अध्यापन कराना तक अध्ययन कराया जाता था, सिखाया जाता था, पढ़ाया जाता था, ठीक है।
उसी के साथ साथ अर्थशास्त्र के साथ साथ ही, या फिर आप कह सकते हैं अर्थशास्त्र विभाग के अंतर्गत समाजशास्त्र को मान्यता दी गई, स्पेशल नहीं दी गई। समाजशास्त्र को मान्यता जो है वो स्पेशल अलग से नहीं दी गई, ये अर्थशास्त्र का जो डिपार्टमेंट है उसके अंतर्गत इसको मान्यता दी गई। किसको? समाजशास्त्र को, ठीक है। मान्यता अवश्य दी गई, परंतु इस विषय का अध्ययन अर्थशास्त्र विषय के अंतर्गत किया जाने लगा, ठीक है। जो सब्जेक्ट है समाजशास्त्र, इसका स्पेशल से इतना विख्यात नहीं हुआ। इसका जो अध्ययन है, लोगों को पढ़ाना, लोगों को जानकारी देना, तो इस विषय का जो अध्ययन है वो अर्थशास्त्र जो सब्जेक्ट था उसी के अंतर किया, किया जाने लगा कि अर्थशास्त्र पढ़ाया जाएगा, उसके साथ साथ ये भी कुछ इसके पॉइंट जो होंगे, कुछ जो चीज़ें होंगी समाजशास्त्र के बारे में भी बताई जाएंगी, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे भारत में समाजशास्त्र का उद्भव ऐसे हुआ, ठीक है। बेसिक परिचय, अगर ये प्रश्न अति लघु उत्तरीय में आ गया तो परफेक्ट इतना लिख देंगे तो आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। अगर ये क्वेश्चन लघु उत्तरीय या दीर्घ उत्तरीय में आ गया तो थोड़ा आपको बना के और लिख, इतना लिखेंगे, थोड़ा और बना बना के लिख देंगे, ठीक है, बस पूरे नंबर मिल जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र कितने शब्दों से मिलकर बना है। तो समाजशास्त्र सिंपल सी बात है कि दो शब्द से बना है। पहला है कि समाज, ठीक है, और दूसरा क्या है, शास्त्र। ये आप सभी को मालूम है कि समाजशास्त्र, समाज को अलग कर दिया जाए और शास्त्र को अलग कर दिया जाए, ठीक है, ठीक है, तो समाज बन जाएगा और प्लस ये शास्त्र हो जाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे समाजशास्त्र शब्द की व्युत्पत्ति दो शब्दों से मिलकर बनी है, ठीक है, जिसमें पहला शब्द है सोशियस। भाई समाज शास्त्र अलग है लेकिन सोशोलॉजी भी यहाँ पर अलग ही होगा, ठीक है। लैटिन भाषा और दूसरा जो शब्द है लोगस, ये ग्रीक भाषा से लिया गया है, ठीक है। यहाँ पर हमने समाजशास्त्र को अलग किया लेकिन सोशोलॉजी, समाजशास्त्र को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सोशोलॉजी तो बोलते हैं, ठीक है, सोशोलॉजी, ठीक है। तो इसमें से यहाँ तक जो है वो हो गया सोसियस और दूसरा हो गया लोगस, ठीक है। पहला जो सोसियस शब्द है ये लैटिन भाषा से है और दूसरा जो लोगस शब्द है ये ग्रीक भाषा का है, ठीक है। इस प्रकार समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ है समाज का शास्त्र या समाज का विज्ञान। समाज का शास्त्र या फिर समाज का विज्ञान, यानी कि जिस चीज़ के बारे में हम अध्ययन करते हैं, सीखते हैं, उसको हम विज्ञान कहते हैं, ठीक है। तो हम समाज के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, जान रहे हैं, तो उसको हम समाजशास्त्र कहेंगे, ठीक है। सिंपल सी परिभाषा और कितने शब्दों से मिलकर बना वो आपको परिभाषा जानकारी पूरी मिल गई। इसी तरह लिख देंगे अगर प्रश्न आता है तो। अब अगला प्रश्न है कि समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर बताइए। समाजशास्त्र जो सब्जेक्ट है और जो इतिहास सब्जेक्ट है, इन दोनों में डिफरेंस बताना है। तो चलिए जानते हैं। पहला डिफरेंस है, ऐसे क्वेश्चन आएगा कि समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर स्पष्ट कीजिए, अंतर बताइए, ठीक है।
तो लिखेंगे आप लोग कि समाजशास्त्र का क्षेत्र विस्तृत होता है जबकि इतिहास का क्षेत्र सीमित होता है। तो विस्तृत इसलिए होता है क्योंकि भाई समाज के बारे में जितना भी अध्ययन करेंगे, जहाँ तक जाएंगे कम ही पड़ जाएगा, ठीक है। और जो इतिहास है, इतिहास का मतलब जो चीज़ें बीत गई हैं, तो बीत गई बीत गई हैं, जो बीती हो तो कन्फर्म है कि हाँ ये ये बीता है, ठीक है। तो उसका जो क्षेत्र है सीमित हो गया कि हाँ भाई इतना ही बीता है, इसके बारे में जानकारी मिलेंगे। लेकिन जो समाज है ये दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है, मतलब कि समाज तो सोसाइटी पूरी है ही, लेकिन दिन दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है और हर क्षेत्र में जाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसका जो क्षेत्र है बहुत ही विस्तृत, बहुत ही बड़ा है, जबकि इतिहास का सीमित, बड़ा ये भी है लेकिन सीमित है। अगला है कि समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान है क्योंकि इसका संबंध समाज से है। समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान है, इसका जो संबंध में समाज है, क्योंकि समाज के बारे में ही समाजशास्त्र में अध्ययन किया जाता है, ठीक है, ठीक है। जबकि इतिहास एक विशेष विज्ञान है क्योंकि इसका संबंध केवल ऐतिहासिक घटनाओं से ही है, क्योंकि ये इतिहास जो है एक विशेष विज्ञान है, इसका जो संबंध है वो इतिहास की जो घटनाएं घट चुकी हैं पुराने समय में उन्हीं से ही है, ठीक है। दूसरा अंतर हो गया। तीसरा है कि समाजशास्त्र वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग करता है, यानी कि जो समाजशास्त्र है उसमें जो लोग वैज्ञानिक लोग हैं उन्हीं के हिसाब से, जैसे कि ये समाज में रहने वालों लोगों की इच्छाएं जानना, जनगणना करना, समस्याएं जानना, ठीक है, सुविधाएं देना, तो ये क्या वैज्ञानिक पद्धति यहाँ पर अपनाई जाती है। जबकि इतिहास जो है ऐतिहासिक विधियों का प्रयोग करता है, यानी कि जो पुरानी पैटर्न सिस्टम है उन्हीं का प्रयोग करता है। ऐतिहासिक यानी पुरानी जो विधियाँ हैं किसी चीज़ को जानने के लिए उन्हीं का अध्ययन करता है, उन्हीं के बारे में वो बताता है कि हाँ आप ऐसे ऐसे इस चीज़ के बारे में अध्ययन कर सकते, उनका जो पैटर्न है वो ऐतिहासिक विधियाँ हैं, ठीक है। अगला कि समाजशास्त्र प्राचीन घटनाओं से अधिक संबंधित नहीं, मतलब कि पुरानी घटनाओं के बारे में ये कम जानकारी समाजशास्त्र के अंदर आपको मिलेगी, या फिर ये समा मतलब कुल मिला के प्राचीन घटनाओं से संबंधित है ही नहीं समाजशास्त्र। जबकि इतिहास प्राचीन घटनाओं का अध्ययन करता है, यानी कि पुराने समय में जो घटनाएं घट चुकी हैं उन चीज़ों के बारे में जानकारी लेना, उन चीज़ों के बारे में पढ़ने के लिए प्रेरित करता है, उन चीज़ों के जानने के लिए लोगों तक जानकारी मिले, इसके लिए वो प्रेरणादायक है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, हालांकि कई सारे डिफरेंस हैं, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, और एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न साबित होगा, ठीक है। और समाजशास्त्र अधिक पुराना नहीं है जबकि इतिहास अधिक पुराना है, ये भी एक अंतर है, ठीक है, लिख लेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब अगला क्वेश्चन आपको ऐसे देखने को मिल सकता है कि समाजशास्त्र और राजनीति शास्त्र में संबंध बताइए। अभी आपने ऊपर समाजशास्त्र और इतिहास में अंतर जाना है या फिर संबंध आ सकता है क्वेश्चन। अब जानिए समाजशास्त्र और राजनीति शास्त्र में अंतर, ठीक है। तो दोनों विज्ञान के बीच पाए जाने वाले प्रमुख अंतर इस प्रकार हैं। तो पहला जो है वो है कि समाजशास्त्र संपूर्ण समाज का अध्ययन है, समाजशास्त्र जो है इसमें संपूर्ण समाज का अध्ययन किया जाता है, उसके बारे में जानकारी ली जाती है, उसके बारे में जान, जाना जाता है। और राजनीति शास्त्र में समाज के केवल राजनीतिक पक्ष अर्थात राज्य की उत्पत्ति, व्यवहार तथा विकास से संबंधित ही है। इस प्रकार यह एक सीमित विशिष्ट प्रकृति का विज्ञान है, ठीक है। तो भाई समाजशास्त्र में संपूर्ण जितना भी समाज है, ठीक है, उस चीज़ का अध्ययन किया जाता है, उसकी जानकारी ली जाती है। लेकिन जो राजनीतिक शास्त्र है इसमें समाज के कुछ पार्ट को ही उठाया जाता है, जैसे कि राजनीतिक पक्ष, यानी कि हर लोग तो राजनीति से जुड़े नहीं है, ठीक है, हर लोग तो राजनीति करते नहीं है, ठीक है, तो जो जो करते हैं उनसे जुड़ा है। और प्लस जो राज्य की उत्पत्ति है, किसी भी राज्य में आप रहते तो उसकी उत्पत्ति कैसे हुई, उसमें जो व्यवसाय बिजनेस हो सकते हैं, ठीक है, उसका विकास कैसे हो सकता है, इस चीज़ से संबंधित है। ओके, राजनीति शास्त्र। अब दूसरा डिफरेंस की ओर बढ़ते हैं। दूसरा डिफरेंस है कि समाजशास्त्र सभी प्रकार के संबंधों का अध्ययन करता है। तो जितने भी रिलेशन हैं, जितने भी चीज़ें हैं समाजशास्त्र में, जितने भी संबंध हैं, उन चीज़ का अध्ययन करता है, चाहे वो संगठित हो अथवा विघटित हो, ठीक है, विघटित हो। जबकि राजनीति शास्त्र जो है ये समाज की केवल उन संगठित दशाओं का ही का ही अध्ययन है जिन पर राजनीति जीवन की स्पष्ट छाप हो, जो राजनीति से जुड़ा हो, जो राजनीति से संबंध रिलेशन जो जुड़ा हो, उन्हीं से इसका मतलब है राजनीति शास्त्र का, बस, ठीक है। अगला अंतर है कि राजनीति शास्त्र एक सामान्य तथ्य को स्पष्ट करता है, मतलब कि एक समान जनरल फैक्ट को क्लियर करता है, स्पष्ट करता है, ठीक है, अ, करता है कि व्यक्ति एक राजनीतिक प्राणी है, बस इतना ही क्लियर करता है। जबकि समाजशास्त्र सूक्ष्म तथ्यों की खोज करके, यानी कि बेसिक चीज, माइक्रो यानी कि छोटी छोटी चीज़ों को खोज करके यह बताता है कि व्यक्ति राजनीतिक प्राणी क्यों बना, किस लिए बना। समाज के बारे में अध्ययन करेगा, समाज के बारे में रहने वालों के बारे में जानेगा तो पता चलेगा कि हाँ, राजनीति की जो शुरुआत है ये इस इंसान ने कैसे की, क्यों की, इसके बारे में जानकारी लेता है। तो इस प्रकार लिखेंगे तीसरा डिफरेंस। तो इसी प्रकार के तीन चार लिख देंगे, पूरे नंबर मिल जाएंगे आपको। अगला कि समाज सुधार आंदोलन कब हुआ। तो समाज में हमेशा से कोई ना कोई कमी रही है और आज के ही समाज में बहुत सारी कमियां हैं और समय समय पर समाज को सुधारने के लिए आंदोलन किए गए हैं, ठीक है। तो वही क्वेश्चन है कि समाज सुधार आंदोलन जो हुआ था वो कब हुआ था, उसके बारे में परिचय दीजिए। तो इस आंदोलन यानी कि समाजशास्त्र आंदोलन की शुरुआत कादियान के मिर्जा गुलाम अहमद ने अट्ठारह सौ नवासी में ईसाई मिशनरियों और आर्य समाज के विवाद के खिलाफ लड़ने के लिए की थी, ठीक है। हालांकि समाज सुधार मतलब कि तब समाजशास्त्र था ही नहीं, ठीक है, तब समाजशास्त्र था ही नहीं, लेकिन ऐसे ही नॉर्मल लोग समाज जानते थे कि हाँ, लोग जो आम जनता पब्लिक रह रही है, इनकी जो समस्याएं इसमें जो सुधार आना चाहिए उसके लिए कोई ना कोई प्रयास किया जाना चाहिए, तो वो आंदोलन आंदोलन किया गया, ठीक है। और ये जो आंदोलन है मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने अट्ठारह सौ नवासी में इन्हीं के आप लोग कह सकते हैं कि जो अगुवाही थी इन्हीं की अगुवाई में किया गया था। ईसाई मिशनरियों और आर्य समाज के विवाद के खिलाफ लड़ने के लिए की थी। पश्चिम उतार उदारवाद और हिंदू में हिंदू के धार्मिक सुधार आंदोलन से प्रभावित होकर मिर्जा गुलाम अहमद ने इस आंदोलन को सभी मानवता के सार्वभौमिक धर्म की तर्ज पर आधारित किया। तो इस प्रकार छोटा सा परिचय लिखेंगे, ठीक है। अगर आता है तो लिख देंगे उत्तर, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में कितने सामाजिक सुधार आंदोलन किए गए थे? तो ध्यान से सुनेंगे, सुधार आंदोलनों को मोटे तौर पर दो श्रेणी में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला है सुधारवादी आंदोलन, जिसके अंतर्गत ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, ठीक है, आता है। ध्यान रखेंगे, ब्रह्म समाज और प्रार्थना समाज आता है। अलीगढ़ आंदोलन, आर्य समाज और देवबंद आंदोलन जैसे पुनरुत्थानवादी आंदोलन आते हैं। तो पहले में जैसे कि यहाँ पर ध्यानपूर्वक मतलब ध्यान देंगे आप लोगों कि जैसे ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज में अलीगढ़ आंदोलन और फिर आर्य समाज और देवबंद आंदोलन में जैसे कि पुनरुत्थानवादी आंदोलन। तो इस प्रकार लिख देंगे बेसिक परिचय, ठीक है। अगला कि सामाजिक सुधार आंदोलन की क्या कारण थे, मतलब कि जो सामाजिक सुधार आंदोलन किए जा रहे थे समाज को सुधारने के लिए, उसका कारण क्या था, किस वजह से किए जा रहे हैं। तो कुछ प्रमुख कारण हैं जिनसे नाम सुन लीजिए। वे कौन से कारक हैं जिन्होंने सुधार आंदोलन को जन्म दिया है। ऐसे क्वेश्चन भी आ सकता है कि सामाजिक सुधार आंदोलन के क्या कारण थे या फिर आंदोलन का जन्म जो मतलब हुआ है वो किस लिए हुआ है। तो ध्यान से सुनेंगे। जन्म के समय कन्या शिशुओं की हत्या प्रथा प्रचलित थी, मतलब कि जिस घर में बच्चियाँ लड़कियाँ पैदा होती थी उनको मार दिया जाता था, ऐसा सिस्टम प्रथा चलती थी, ठीक है। और समाज में बाल विवाह की प्रथा थी, यानी कि बच्चे जैसे मान लीजिए कि चौदह पंद्रह के होते थे उनकी शादी कर दी जाती थी, ठीक है। बहु विवाह की प्रथा देश के कई सारे हिस्सों में प्रचलित थी। बहु विवाह मतलब बहुत सारे विवाह कर लेते थे लोग, ठीक है। विधवा पुनर्विवाह की अनुमति नहीं थी और सती प्रथा बड़े पैमाने पर प्रचलित थी। तो ये समाज में कुछ कुरीतियाँ थीं, इनको बहिष्कार किया जा रहा था और इनको हटाने के लिए ही सामाजिक सुधार आंदोलन जो किए जा रहे थे। ये कुछ प्रमुख कारण हैं, इन्हीं वजह से सामाजिक आंदोलन किए जा रहे थे, ठीक है, समाज को सुधारने के लिए। तो इस प्रकार आप बेसिक परिचय लिख देंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे। हालांकि और भी क्वेश्चन है, लेकिन इतने जब तक के लिए आप तैयार करिए। और ये आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Question Answer की पीडीएफ चाहिए पूरी की पूरी तो टेलीग्राम व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगा। और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इस चैनल को, आपका अपना ही पूरी एग्जाम की तैयारी यहाँ पर आपकी कराई जाएगी। जय हिंद।